दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको ऐसी चार चीज़ों को भिगो कर खाने के बारे में बताएंगे जिससे सुस्ती और कमज़ोरी नहीं लाहिक होगी। इन चार चीज़ों को खाने से हमारे बॉडी को फुल न्यूट्रिशन मिलेगी, इससे सुस्ती और कमज़ोरी हमें नहीं लाहिक होगी। सुबह खाली पेट इसका सेवन करने से हम अपने दिन के कामों को आसानी से कर सकेंगे। हम अपने दिन के कामों को करके थक जाते हैं, इसका सेवन करने से हमें कोई थकान नहीं महसूस होगी। तो चलिए अब हम बताते हैं कि वो कौन सी चार चीज़ें हैं जिसे हमें भिगोना है और कितनी क्वांटिटी में भिगोना है। चना हमें लेना है 30 ग्राम, मूंगफली का दाना लेना है 20 ग्राम, किशमिश 20 ग्राम लेना है, 5 बादाम लेना है। बादाम की क्वांटिटी आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखना है, बादाम को हमें छिलके ही खाना है, छिलके के साथ बिल्कुल भी नहीं खाना है। इन सभी चीज़ों को हमें एक गिलास पानी में भिगोना है और रात भर के लिए ढक के इसे रख देना है। और अब हम आपको इसका इस्तेमाल का तरीक़ा बताएंगे। सुबह में इसे हमें इस्तेमाल करना है, चाय नाश्ते से पहले, बिल्कुल खाली पेट नहीं करना है। इससे पहले हमें एक गिलास नीम गर्म पानी पीना है। उसके 10 मिनट बाद, पानी पीने के 10 मिनट बाद इसे हमें इस्तेमाल करना है। और ये सब चीज़ें खाने के बाद फिर हमें इसके आधे घंटे बाद नाश्ता करना है। आधे घंटे से पहले नाश्ता नहीं करना है। तो चलिए थोड़ी सी अब इसके फ़ायदे के बारे में हम जान लेते हैं। दोस्तों, बादाम के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि ये हमें कितनी बीमारियों से बचाता है, कितने फ़ायदे देता है। अगर हम हर रोज़ बादाम खाते हैं भिगोकर तो ये हमें बहुत सारे फ़ायदे देता है। बादाम में हर तरह के न्यूट्रिशन और मिनरल्स पाए जाते हैं, जैसे protein, omega three fatty acid, omega six fatty acid, vitamin E, calcium और फास्फोरस वगैरह पाए जाते हैं। अगर हम हर रोज़ बादाम को भिगो कर खाते हैं तो ये हमारी स्किन को हमेशा यंग दिखाता है। हमारी बेजान और रूखी त्वचा के लिए बादाम बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हुआ है। बादाम के इस्तेमाल से हमारे चेहरे पे ताज़गी और चमक आती है। ये हमारे शुगर लेवल और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल रखता है। इसी तरह भीगे हुए चने के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर हम खाली पेट भीगे हुए चने हर रोज़ सुबह में सेवन करते हैं तो ये हमारे बॉडी में एनर्जी बूस्टर की तरह काम करता है। भीगे हुए चने को खाने से हमारा डाइजेशन भी सही रहता है। ये हमारी आँखों की रोशनी को भी बढ़ाता है, खून की कमी को दूर करता है।
जब आप सुबह खाली पेट भीगे हुए काले चने का इस्तेमाल करते हैं तो ये ब्लड में शुगर और इंसुलिन लेवल को बैलेंस रखता है। अगर किसी को अनीमिया की शिकायत है तो सुबह खाली पेट अंकुरित चने को खाने से उसकी अनीमिया की शिकायत धीरे धीरे दूर होती जाएगी, क्योंकि काले चने में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है। तो चलिए अब हम गरीबों के बादाम के बारे में बात कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, मूंगफली। मूंगफली में दूध और अंडे के मुकाबले ज़्यादा प्रोटीन होता है। दूध और अंडे में मूंगफली से कम प्रोटीन होता है। और ये बात सभी को पता होगी कि हमारे जिस्म को प्रोटीन की कितनी सख्त ज़रूरत है। ये बात हम सभी को पता होगी कि हमारी बॉडी के वेट के हिसाब से हमें प्रोटीन की ज़रूरत होती है। मूंगफली को आयरन, नियासिन और जिंक का अच्छा सोर्स माना जाता है। इसमें विटामिन ई, के और बी सिक्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। भीगी मूंगफली हमारे स्किन के लिए ही भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, अगर स्किन को हमेशा यंग रखना है तो मूंगफली का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। इसी तरह मूंगफली हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम और विटामिन डी भी काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। इसी तरह हमारे हार्मोन्स को बैलेंस रखने के लिए भी मूंगफली का इस्तेमाल बहुत ही फ़ायदेमंद है। इससे हार्मोन्स हमारा बैलेंस रहता है। वैसे तो किशमिश खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन हम इस वीडियो में थोड़ी सी जानकारी देंगे क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पेट से जुड़ी समस्याओं के बारे में, क्योंकि दोस्तों आजकल जो हमारा खाने पीने का तरीका है उससे हमें पेट की बहुत सारी समस्याएं होती रहती हैं। इनडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी की शिकायत अक्सर लोगों को होती रहती है। तो अगर हम रोज़ाना भीगे हुए किशमिश का इस्तेमाल करते हैं तो इन सब समस्याओं को दूर की जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, हम ये नहीं कह रहे हैं कि ये जादू की तरह काम करेगा, लेकिन अगर हम रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं तो धीरे-धीरे हम ठीक हो सकते हैं। रोज़ाना सुबह खाली पेट इस्तेमाल करने से धीरे-धीरे हमारा कब्ज़ ठीक हो सकता है, लेकिन इसे 20 या 15 दाना भिगो कर ही खाना है, उससे कम बिल्कुल भी नहीं खाना है। किशमिश को हमें अच्छे से धोकर तभी भिगोना है। किशमिश में पाए जाने वाला पोटेशियम और डाइटरी फाइबर हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है। एनीमिक पेशेंट को किशमिश ज़रूर खानी चाहिए क्योंकि इससे खून की कमी दूर की जा सकती है। भीगी हुई किशमिश को हम रात में भी खा सकते हैं। अगर भीगी हुई किशमिश हम रात में खाते हैं तो एक गिलास गुनगुना दूध पी लें तो और भी फ़ायदेमंद साबित होगा।
तो दोस्तों, ये थी हमारी छोटी सी जानकारी। क्योंकि वीडियो लेंथी हो जाएगा, इसलिए हम इतनी ही जानकारी दे सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।